अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे मेरे प्यारे व्यूअर्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए प्रेशर कुकर में पास्ता बनाने की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो बहुत ही झटपट और इजीली हम बनाकर बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं और मॉर्निंग में भी हमें इसे बनाने में तकलीफ़ नहीं होगी। तो बस अब हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाह करके हमने यहाँ पर थ्री टेबल स्पून ऑयल डाल दिया है कुकर में। तो जब कुकर में ऑयल गर्म हो जाएगा तो हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे, जो तकरीबन मैंने वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है। इसे मैं अच्छी तरीके से भून लूँगी और इसमें जो मैं मसाला मतलब मैंने पेस्ट बनाया है, वो पेस्ट में मैंने डाला था प्याज, टमाटर और हरी मिर्च। तो आप अपने अंदाज से जितना आपको मसाला चाहिए पास्ते में, जितना सॉसी चाहिए वो, उस हिसाब से आपको मसाला ये बना लेना है। बस इसे हमें अच्छी तरीके से भून लेना है। जब ये अच्छी तरीके से भून जाए तो अब इसमें मैंने डाल दिया है शिमला मिर्ची एक स्लाइस में कटी हुई और कैबेज। पत्ता गोभी बहुत ही यमी लगती है, इसे स्किप मत कीजिएगा। बच्चे इसी बहाने तो सब्जियां खाएंगे, क्योंकि बच्चे ये सब चीज़ नहीं खाते हैं। तो आप इस तरीके से खिलाओगे तो ज़रा बच्चों की सेहत पे अच्छा असर भी हो जाएगा और वो सब्जियां खाने के शौकीन भी हो जाएंगे। इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद में यहाँ पर मैंने डाल दिया है मैगी मसाला। तो मैगी मसाला अगर आपके पास पास्ता मसाला है तो आप पास्ता मसाला डाल लीजिए। मेरे पास मैगी मसाला था, मैंने मैगी मसाला इसमें डाल दिया है और साथ में मैंने हमारे टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें मैंने डाल दिया है नमक। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ कुटी हुई लाल मिर्च। ये ऑप्शनल है लेकिन इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। ये टेस्ट इन्हेंस करने के लिए आ, बहुत अच्छा काम करती है ये टेस्ट इन्हेंस करने के लिए। तो और इसमें साथ में ही मैं इसमें ऑरिगेनो डालूंगी और इसे अच्छे तरीके से मिक्स करूंगी। जो सब्जियों में टेस्ट है, मेन तो सब्जियों में ही टेस्ट आएगा तो बच्चे ज़्यादा शौक से खाते हैं। अब यहाँ पर मैंने पास्ता ले लिया है, जो पैनी पास्ता है मैंने वो ले लिया है। तो आप देख रहे होंगे थोड़े से वाइट दिख रहे हैं और थोड़े से येलो कलर के दिख रहे हैं। तो भाई एक रवे की है और एक मैदे के है। ये राज की बात मैं सिर्फ आपको बता रही हूँ, क्योंकि जब बच्चों ने फरमाइश की ना तो मेरे पास है ना थोड़े थोड़े दोनों बचे थे, तो मैंने सोचा चलिए ये भी कर लेती हूँ। तो जो मैं आपसे ही शेयर कर रही हूँ, प्लीज़ किसी को मत बताइएगा। तो अब यहाँ पर मैंने मिक्सर के जार में जो मसाला था उसमें मैंने थोड़ा पानी डाल के उसे धो लिया। आपको तो पता है हम घर गृहस्थी वाले लोग हैं, हम ज़रा भी चीज़ें नहीं छोड़ते, थोड़ा सा भी मसाला बचना नहीं चाहिए। बस अब इसमें हमने पानी डाल दिया। पानी सिर्फ इतना डालना है हमें जिसमें हमारा पास्ता पक जाए, गल जाए, जो भी आप कहना चाहेंगे। और बस यहाँ पर मैंने कुकर की लीड लगा दी है। इससे पहले आप चख लीजिएगा नमक वगैरह सब सही है या नहीं, क्योंकि कुकर खुलने के बाद में तो हम अटैक करने वाले हैं इस पर। और जब ये हो तो इसमें आप तकरीबन एक सीटी लीजिए। एक सीटी कुकर ने बचाई यहाँ और हमारा पास्ता तैयार है। Thanks for watching. Like, subscribe और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।